हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I think you are good. आज की जो हमारी वीडियो रहने वाली है वो आपकी 22 क्वेश्चंस हैं और ये क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है फॉर एवरी कॉम्पिटिटिव एग्जाम। आप जीके का कोई भी एग्जाम दे रहे हो उससे पहले मैं ये बताना चाह चाहूँगी, अगर आप Pgt लेवल पर Geography का एग्ज़ाम दे रहे हो तो उसके लिए ये वीडियो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसमें थोड़े डीपली लेवल के क्वेश्चंस हैं, ठीक है। बट आजकल तो आपको पता है जीके में जो क्वेश्चंस होते हैं वो डीप से डीप ही होते हैं, बट फिर भी मैं यही कहूँगी Pgt वाले स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने चैनल पर Study With Deepa Saini में, और इसके साथ ही शुरू करते हैं हम अपने आज की वीडियो जिसमें हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, पवन की अपवाहन क्रिया यानी डिफ्लेटिंग एक्शन के द्वारा बने गर्तों को, गर्त कहते हैं भाई गड्ढों को क्या कहा जाता है? पलाया, यारडोंग या फिर वे, वेंटिफैक्ट जिसे बोलते हैं वायु घृष्टाशम, या बालू टिब्बा, सैंड ड्यून। तो इसका राइट आंसर रहेगा यारडंग, ठीक है। पवन जब की अपवाहन क्रिया चलती है तो यारडंग जैसी क्रिया बनती है, जब पवन चट्टानों को काट देती है तो यारडंग वाली क्रिया बनती है, तो ऐसे जो गड्ढे बनते हैं उनको यारडंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, अधिकतम जैव विविधता वाला प्रदेश निम्न में से किस प्रकार का होता है? उष्णकटिबंधीय, शीतोष्ण, मानसूनी, विषुवतीय। बढ़िया क्वेश्चन है, पीआरटी लेवल का है ये, बट Pgt में भी पूछा जाता है और Tgt में भी। तो मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है जो उष्णकटिबंधीय वाला पार्ट है भारत का भी, जैसे पश्चिमी घाट, तो उष्णकटिबंधीय वाला जो पार्ट होता है उसमें सबसे अधिक जैव विविधता पाई जाती है। आपके अमेजन वन में सबसे अधिक जैव विविधता है, अनेक डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जीव हैं वहाँ पर, ठीक है। तो सबसे अधिक जैव विविधता उष्णकटिबंधीय वाले पार्ट में, या फिर आपसे पूछे भूमध्य रेखा वाले पार्ट या फिर विषुवतीय रेखा वाला पार्ट, तो ये तीनों एक ही पार्ट होते हैं। उष्णकटिबंध कह लो, जीरो से दस डिग्री उत्तर और जीरो से दस डिग्री दक्षिण, ठीक है। आपका जीरो से दस डिग्री तो उत्तर की ओर और जीरो से दस डिग्री दक्षिण की ओर। तो जो ये पेटी होती है इसे बोलते हैं उष्णकटिबंधीय पेटी, और इसे भूमध्य जीरो डिग्री क्या है आपकी भूमध्य रेखीय है या विषुवतीय रेखीय, तो भूमध्य उष्णकटिबंधीय पेटी को भूमध्य रेखीय पेटी या फिर विषुवतीय पेटी के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन में अगर भूमध्य रेखीय हो या विषुवतीय हो तो कंफ्यूज मत होना, आपके राइट आंसर रहेंगे तीनों के तीनों। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, सूर्य के बाद पृथ्वी से सबसे नज़दीकी तारा कौन सा है? Vega, Sirius, Proxima Centauri, Alpha Centauri. तो जो प्रोक्सिमा सेंटोरी है वो सूर्य के बाद हमारी पृथ्वी का सबसे नज़दीकी तारा है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, पृथ्वी कितनी पुरानी है, इसका निर्धारण किस प्रकार किया जाता है? ऑप्शन है आपकी भूवैज्ञानिक समयमान, रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण, गुरुत्वाकर्षण पद्धति या जीवाश्म पद्धति। तो इसका पता हम कैसे लगाएंगे? रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण से, ठीक है। तो ये एक रेडियोमेट्रिक होता है, काल निर्धारण, और इससे पृथ्वी हम की कितनी एज है वो चीज़ हमें पता लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से सबसे ऊंचे मेघ कौन से हैं? तो भाई तीन डिफरेंट टाइप के मेघ होते हैं, कपासी मेघ, सत्री मेघ, वर्षा सत्री मेघ, बहुत सारे मेघ होते हैं, जिसमें सबसे ऊंचाई पर कौन से होते हैं? पक्षाभ मेघ होते हैं या सत्री कपासी मेघ होते हैं, वर्षा सत्री मेघ होते हैं, कपासी मेघ होते हैं। तो जो कक्ष पक्षाभ मेघ मेघ होते हैं वही सबसे अधिक ऊंचाई पर होते हैं। जो कपासी मेघ होते हैं इनसे क्या होता है, ये जो भारत में काले बादल छाकर जब वर्षा होती है ना, मूसलाधार वर्षा, तो कपासी मेघों से होती है। सत्री मेघ ये दूध की चादर के समान फैले हुए रहते हैं। वर्षा सत्री मेघ ये वर्षा करते हैं और पतले पतले बादल होते हैं इनमें, ठीक है। और पक्षाभ मेघ इनसे वर्षा कम होती है, ये सबसे अधिक ऊंचाई पर होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्षोभ मंडल वायुमंडल का सबसे तप्त भाग है क्योंकि यह सूर्य के निकटतम है, इसमें आवेशित कण है, यह पृथ्वी के पृष्ठ से तप्त हो जाता है, इसमें उष्मा पैदा होती है। तो भाई ये पृथ्वी के पृष्ठ से तप्त हो जाता है क्योंकि वायुमंडल की फर्स्ट लेयर है क्षोभ मंडल, ठीक है। क्षोभ मंडल फर्स्ट लेयर है, सबसे निचली लेयर है पृथ्वी से लगती, तो पृथ्वी के पृष्ठ से यानी बाहर वाले भाग से तप्त हो जाता है ये। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, सूर्य के बाह्यतम परत को क्या कहते हैं? वर्णमंडल, प्रकाश मंडल, किरीट या कोरोना, कोरोना या स्थल मंडल। कोरोना याद आ गया भाई इस क्वेश्चन से। तो जो किरीट और कोरोना कहते हैं सूर्य की सबसे बाह्यतम यानी सबसे आउटर लेयर को, ठीक है। कई बुक में आपको प्रकाश मंडल भी मिलेगा, बट जहां पर किरीट ऑप्शन में हो तो आप किरीट को सबसे पहले टिक करोगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, पृथ्वी का विशालतम पारिस्थितिक तंत्र है बायोम, जलमंडल, स्थल मंडल, जीवमंडल। तो जो बायोम है वो पृथ्वी के विशाल पारिस्थितिक तंत्र है। मैंने यहाँ पर आ, मेरे चैनल पर बायोम की पूरी वीडियो करवाई हुई है पीआरटी स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। उनके बायोम पूछे जाते हैं, तो हमारी पृथ्वी पर जो जो बायोम है मैंने वो सारे डिटेल में पढ़ाए हैं, आप मेरे चैनल पर जाके इन्हें कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, मोनोजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो जो भाई सीधा है पोटाशियम, यूरेनियम, थोरियम, सोडियम। तो जो थोरियम है, थोरियम है वो पाया जाता है आपकी मोनोजाइट रेत में, थोरियम। उसके अलावा जो ये थोरियम है ये भारत के केरल राज्य में, ये जो मोनोजाइट रेत है ना भारत के केरल राज्य में पाई जाती है। मैंने जो वन एक घंटे की आपको ज्योग्राफी ऑफ इंडिया का रिवीजन कराया उसमें मैंने ये चीज़ बताई है, केरल राज्य में मोनोजाइट बालू पाई जाती है, उसी में पाया जाता है आपका थोरियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन सॉरी टेन, पृथ्वी के स्थल पृष्ठ का कितना भाग रेगिस्तान है? दसवां, पांचवां, एक तिहाई, छठा। स्थल पृष्ठ का यानी रहने वाले का, तो पांचवां भाग हमारा रेगिस्तान है, थार मरुस्थल है।
थार मरुस्थल, जहाँ सहारा सहारा मरुस्थल, आटाकामा मरुस्थल, कालाहारी मरुस्थल, पेंटागोनिया मरुस्थल, दुनिया भर के मरुस्थल है, गोबी मरुस्थल, लोएस का पठार। तो ये सारे मिला के हमारी पृथ्वी के स्थल पृष्ठ का पांचवा भाग रेगिस्तान है। नेक्स्ट है क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन, वायुमंडल की सबसे नीचे की परत है। तो देखो ये वही मैंने आपको पहले बताया, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल या फिर समताप मंडल। तो राइट आंसर रहेगा क्षोभ मंडल, सबसे निचली और सबसे पहली परत है हमारी वायुमंडल की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, समुद्र समीर बनती है दिन के समय, रात के समय, दोनों समय या मौसमी। तो जो समुद्र समीर बनती है वो दिन के समय बनती है। समीर क्या होती है? हवा। तो समुद्री हवा जो होती है वो दिन के समय बनती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, संसार के स्वच्छ जल का कितना प्रतिशत हिमानी बर्फ के रूप में भंडारित है? हिमानी बर्फ यानी जो बर्फ पर्वतों पर है आपकी, पचास प्रतिशत, दस प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत, तीस प्रतिशत। स्वच्छ जल कहा जाता है भाई पर्वतों के जल को, नदियां जहाँ से बहना स्टार्ट होती हैं स्वच्छता के साथ। तो सत्तर प्रतिशत स्वच्छ जल का सत्तर प्रतिशत हिमानी बर्फ के रूप में भंडारित है। और अगर हम ऐसे ही सी ओ टू गैस का यूज करते रहे, सी ओ टू जो कि हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर लगातार बढ़ा रही है, तो हमारे ये सारा जो हिमानी बर्फ पानी बन बनकर समुद्रों में पहुंच जाएगा, तो स्वच्छ पानी का जो प्रतिशत है वो कम हो जाएगा और आपके जो द्वीप है वो भी सारे के सारे डूब जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सबसे अधिक स्थायी पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है? मरुस्थल, महासागर, पर्वत, वन। तो कौन सा है भाई? आप याद रखना मरुस्थल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रवाल भीतियां सबसे समुद्री प्रतिरूप हैं शीतोष्ण वनों का, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की, सवाना की या गुल्म भूमि की। तो जो प्रवाल भीतियां पाई जाती हैं, ठीक है, वो कहाँ पर? समुद्र में पाई जाती है। जैसे संसार की सबसे बड़ी प्रवाल भीति ऑस्ट्रेलिया के तट पर है भाई, ग्रेट बैरियर रीफ उसका नाम है, 1900 किलोमीटर लंबी है। तो यहाँ पर जो ये प्रवाल भीतियाँ पाई जाती है आपके उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का समुद्री प्रतिरूप होती है, यानी उसका प्रकार होती है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पृथ्वी की परिधि लगभग कितनी है? तेरह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार, तो चालीस हजार। तो राइट आंसर रहेगा आपका चालीस हजार किलोमीटर लंबी है, सॉरी पृथ्वी की परिधि चालीस हजार किलोमीटर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किस लोहे अयस्क में बहत्तर प्रतिशत लोहा होता है? तो मैग्नेटाइट में बहत्तर प्रतिशत लोहा होता है, सबसे शुद्ध होता है मैग्नेटाइट, बेस्ट क्वालिटी का होता है मैग्नेटाइट। मैग्नेटाइट के बाद सेकंड नंबर पर आता है, देखो फर्स्ट नंबर पर आता है आपका मैग्नेटाइट, सेकंड नंबर पर आता है हेमेटाइट। हेमेटाइट से क्वेश्चन आता है कि भारत में सबसे अधिक कौन सा लोहा पाया जाता है? तो भारत में भाई सबसे अधिक हेमेटाइट लोहा पाया जाता है। उसके बाद आता है आपका लिमोनाइट और फिर सीडेराइट, ठीक है। तो फर्स्ट और सेकंड तो आपको याद होने ही चाहिए। और भारत में हेमेटाइट पाया जाता है और बेस्ट क्वालिटी का है मैग्नेटाइट, जिसमें बहत्तर प्रतिशत लोहा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, सुनामी तरंगे किससे उत्पन्न होती हैं? समुद्र के नीचे भूकंप, चंद्रमा के अभिकर्षण, समुद्र में ज्वार या चक्रवात। तो याद रखना जो सुनामी होती है वो समुद्र के नीचे जब भूकंप आ जाता है तो उससे उत्पन्न होती है, ठीक है। तो याद रखना समुद्र में जब भूकंप आता है तो उसे कहते हैं सुनामी तरंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, सजातीय ग्रुप मंगलो, मंगलोब भारत में कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिणी क्षेत्र में, दक्षिण मध्य क्षेत्र में, उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में या उत्तर पूर्व क्षेत्र में? भारत के उत्तर पूर्व क्षेत्र में सजातीय ग्रुप मंगलाब पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पृथ्वी की सतह के ठीक भूमध्य रेखा के ऊपर लगभग 16 किलोमीटर की ऊंचाई तक और ध्रुवों के ऊपर 8 किलोमीटर की ऊंचाई तक वायुमंडलीय जोन को सिंपल है भाई क्षोभ मंडल कहते हैं। ये क्षोभ मंडल की ऊंचाई दिखा रखी है। क्षोभ मंडल जो है, अगर हम बात करें ना क्षोभ मंडल की, तो जो क्षोभ मंडल है ना ये आपकी भूमध्य रेखा पर 16 किलोमीटर है इसकी ऊंचाई और ध्रुवों पर 8 किलोमीटर है। तो ये क्षोभ मंडल की विशेषता है, तो राइट आंसर रहेगा इसका क्षोभ मंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, पृथ्वी से चाँद का वही पार्श्व दिखाई देता है क्योंकि वह अपने अक्ष का घूर्णन नहीं करता, उसका घूर्णन और परिक्रमण एक दूसरे के विपरीत है, उसके घूर्णन और परिक्रमण की गति एक ही है, उसके परिक्रमण की अपेक्षा घूर्णन अधिक तेज है। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो यही बनेगा कि जो चंद्रमा है उसकी घूर्णन और परिक्रमण की जो अवधि है वो एक है, ठीक है। जो चाँद है उसकी घूर्णन गति भी एक समान है और परिक्रमण भी 3680 किलोमीटर प्रति घंटा। घूर्णन और परिक्रमण गति और अवधि दोनों एक समान है, इसी वजह से हमें पृथ्वी से चाँद का केवल सत्तावन प्रतिशत भाग ही दिखाई देता है। आप अर्थ के किसी भी कोने से जाके देख लो, आपको वही चाँद दिखाई देगा। चाँद का जो बैकवर्ड वाला पार्ट है वो अर्थ से कभी भी दिखाई नहीं देता। उसी पार्ट पर आपका चंद्रयान जाना था, जो कि आपका विक्रमादित्य वाला, जो कि विक्रम वाला, जो कि कुछ कारणों की वजह से रह गया, तो आगे ट्राई करेंगे ही। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, और ट्वेंटी टू इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है भाई। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर ये पूछा जाता है एग्जाम में काफ़ी। इसका संबंध किससे है? तेल कूपों की आग के साथ, ताप विद्युत केंद्रों के साथ, जलवायु और भूकंपों के साथ और दावा अनल के साथ। तो जो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है ये आपकी प्रशांत महासागर में है। किसमें है? प्रशांत महासागर, संसार का सबसे बड़ा और सबसे गहरा महासागर प्रशांत। तो इसमें है पैसिफिक रिंग ऑफ फायर। ये इसे हिंदी में अग्निवलय, प्रशांत महासागर का अग्निवलय भी कहते हैं। अगर हम बात करें इस प्रशांत महासागर में पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में संसार के 60% से भी अधिक भूकंप और ज्वालामुखी आते हैं। तो क्या आते हैं? ज्वालामुखी और भूकंप। तो इसका राइट आंसर रहेगा पैसिफिक ऑफ़ फायर का संबंध है ज्वालामुखी और भूकंपों के साथ। तो यहाँ पर ये लास्ट क्वेश्चन था आपकी वीडियो का और आपके क्वेश्चन यहाँ पे कवर होते हैं, ख़त्म होते हैं। तो आई थिंक आपको वीडियो पसंद आई होगी। Pgt और Tgt, उसके अलावा पीआरटी के भी कई क्वेश्चंस हैं इस वीडियो में, तो तीनों के लिए बेनिफिट है। उसके अलावा अगर आप Dsssb, Kvs, Nvs दे रहे हो तो उनके लिए भी ये क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो ध्यान से देखना और ध्यान से करना क्वेश्चंस को, और कमेंट किया करो भाई कि आपको वीडियो कैसी लगती हैं, अच्छी लगती हैं या नहीं लगती हैं, क्वेश्चन हेल्पफुल हैं या नहीं है, ठीक है। और अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कर दिया करो, एक आपका थोड़ा सा एफर्ट ही लगता है और कुछ नहीं। शेयर कर दिया करो अपने एजुकेशन ग्रुप में ताकि और भी बच्चों को इनका फ़ायदा मिले। उसके अलावा आप इसको सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को आगे ऐसी ही वीडियो पाने के लिए। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू एनर्जी के साथ, एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए मेरे चैनल को। Thank you, thank you very much for watching this video.